Good morning my dear students. How are you? I hope you all are fine and safe at your home. Today we will read our chapter 5th, page number 31 and 32. बेटा आज हम हमारी इंग्लिश क्लास में पेज नंबर 31 और 32 को रीड करेंगे। इससे प्रीवियस क्लास में हमने पेज नंबर 29 एंड 30 को रीड किया है। आपको जैसे कि पता चला होगा ये स्टोरी जो है एक Little Round Bun के ऊपर ही है और Little Round Bun कैसे क्या रोलिंग करते हुए इधर उधर जा रहा है और उसको रास्ते में देखो सबसे पहले तो आ, कौन मिलता है, एक रैबिट, फिर उसके बाद मिलता है एक वुल्फ एंड बियर। आगे देखिए अब स्टोरी में क्या कुछ आपको बताया जाएगा या Little Round Bun के साथ आगे क्या कुछ होता है। ओके बेटा, पेज नंबर थर्टी फर्स्ट। बेटा ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है, I ran away from wolf and I run away from bear this minute I will, कि मैं वुल्फ से दूर भाग भागा and I run away from bear, और मैं भालू से दूर भागूँगा। This minute I will, इस मिनट में करूँगा इस काम को। And off it rolled away, और वह लुढ़क गया और यह लुढ़क गया। कौन? जो Little Round Bun है। By and by it meet a fox coming towards it. By and by धीरे धीरे उसकी ओर उसे आते हुए कौन दिखाई दिया? लोमड़ी। कि एक लोमड़ी उसकी तरफ आ रही है, एक लोमड़ी से उसकी मुलाकात होती है जो कि उसी की ओर आ रही थी। Hello Little Round Bun called the fox. Hello Little Round Bun, Little Round Bun called the fox. Fox ने कहा, how round and brown and rosy you are, आप कितने गोल और भूरे और गुलाबी हैं। ये बात किसने कही? फॉक्स ने। क्या कहती है कि अरे तुम कितने गोल भूरे और गुलाबी हो। Little Round Bun was very pleased at Foxy Fox praise. अब Little Round Bun जो है अपनी प्रशंसा से ना बहुत खुश होता है। क्यों? क्योंकि जो फॉक्सी फॉक्स है उसने उसकी तारीफ की थी। तो कोई भी बेटा अगर मान लीजिए किसी आपकी भी कोई तारीफ करता है तो आपको कितनी खुशी मिलती है कि हमें ये बात ऐसे बोली गई है। तो ऐसे ही उस Little Round Bun को भी खुशी हुई। And it stopped and began to sing, और वह रुक गया और गाना शुरू कर दिया। I was taken from the flour box and baked in the oven and cooled on the sill. I ran away from grandpa, I ran away from grandma, I ran away from rabbit, I ran away from wolf, I ran away from bear and I away from fox. This minute I will. मैं मुझे आटे के डिब्बे से लिया गया था, मुझे ओवन में बेक किया गया था, मैं दादाजी से दूर भाग गया, मतलब and and cooled on the sill, और मुझे सिल पर ठंडा किया गया। I ran away from grandma grandpa, मैं ग्रैंडपा दादाजी से दूर भाग गया, मैं दादी जी से दूर भाग गया, मैं खरगोश से दूर भाग गया, मैं वुल्फ से, भेड़िए से दूर भाग गया, बियर से दूर भाग गया, और अब मैं लोमड़ी से दूर भागूँगा। इस मिनट मैं करूँगा कि मैं अब लोमड़ी जो है, ये जो फॉक्सी फॉक्स है ना, इससे भी दूर भाग जाऊँगा। आगे देखिए, and it was about to roll on when the cunning Foxy Fox said, और यह आगे ही बढ़ने वाला था कि चालाक फॉक्सी फॉक्स जो था उसने कहा, कनिंग धूर्त या चालाक, कौन आगे बढ़ने वाला था? Little round bun. Oh what a pretty little song, oh oh what a pretty little song, कितना सुंदर गाना है ये छोटा सा जो तुमने गाया है, कितना आकर्षक मनोहर गाना है, कितना प्यारा गाना है। फॉक्सी फॉक्स जो है Little Round Bun को ये कहता है। But I am afraid I don't hear very well, लेकिन मुझे डर है, अफ्रेड डर है कि मैं ठीक से सुन नहीं पा रहा हूँ, मैं अच्छे से इस गाने को नहीं सुन पा रहा हूँ। Do hop on to my nose and please sing again. कृपया तुम एक काम करोगे, क्या तुम जो ये गाना है ना इसको दोबारा से सुनाओगे? मेरी नाक पर, हॉप मीन्स उछल कर, क्या हो जाता है, ऑन टू my nose, कि मेरी नोज पर ना तुम उछल कर चढ़ जाओ, आ जाओ मेरी नोज पर। एंड और प्लीज सिंग अगेन, और कृपया फिर से गाओ। ये जो गाना तुमने अभी सुनाया है ना, इस गाने को मैं अच्छे से नहीं सुन पाया हूँ, तो तुम पता है क्या करो, उछल कर मेरी नोज पर बैठ जाओ और मुझे ना दोबारा से इस गाने को सुनाओ। ये किसने कहा? फॉक्सी फॉक्स ने। Little round bun jumped on to the tip of Foxy Fox nose and sang its song again. अब क्या हुआ, Little Round Bun जो था फॉक्सी फॉक्स की नाक की नोक जो होती है ना, टिप, टिप का मीनिंग देखो यहाँ दिया हुआ है, the thin pointed end of something, कि किसी चीज़ की वो पॉइंटेड नुकीली या जो पैनी जगह है उसके लिए। तो देखो जैसा आपने यहाँ फॉक्सी फॉक्स की नोज़ देखी है ना, तो जो ये बिल्कुल पॉइंट है इस नोज पर जो है फॉक्स फॉक्स की नोज पर Little Round Bun बैठ जाता है, कूद कर चढ़ जाता है और अपना गाना फिर से गाना शुरू कर देता है। बेटा ये आपका page number thirty one complete होता है, आपको समझ आया होगा। Turn your page, page number thirty two. Thank you little round bun said Foxy Fox. धन्यवाद little round bun, Foxy Fox ने कहा। It's a lovely song, यह एक प्यारा गाना है। Do hop on to my tongue and sing it one last time. मेरी जुबान पर चढ़ो। कि अभी तो वो कह रहा था जो फॉक्सी फॉक्स था कि मेरी नोज पर आकर सुनाओ, मैंने गाना ध्यान से नहीं सुन पाया, मैं नहीं सुना जा रहा था, तो नोज पर आने को कहता है वो। बट अभी उसने कहा कि बहुत ही प्यारा गाना है, बहुत ही सुंदर गाना है, लेकिन मेरी जुबान पर आओ और इसे एक बार फिर से आखिरी बार गाओ। Little round bun jumped on to Foxy Fox tongue. अब क्या था, जो Little Round Bun था वो फॉक्सी फॉक्स की टंग पर कूद गया। And snap the fox gobbled it up, gobble gobble gobble. That was the last anyone ever saw of little round bun. बेटा गॉबल्ड अप, नीचे देखिए ate up very fast, ate up very fast जल्दी से खा जाना, निगल जाना, ठीक है, निगलना। अब क्या था, जो फॉक्सी फॉक्स था उसने क्या किया, उसको जो Little Round Bun था जब वो उसकी जीभ पर कूद जाता है तो उसने उसे खा लिया। क्या किया, खा लिया। गॉबल निगल गया, खा गया। That was the last anyone ever saw of little round bun. Little round bun के बारे में किसी ने भी मतलब ये नहीं वो किया कि उसको उसके बाद देखा हो। उसी टाइम पर Little Round Bun को आखिरी बार देखा गया था। बेटा एनीवन कोई, कोई भी या कोई एक, एवर हमेशा या कभी, सदा। स्नैप मीन्स होता है टूटना, गुस्से से टूटना या काटना। और क्या क्या था ये अब आपको पता चली गया कि वो चालाक था फॉक्सी फॉक्स, उसने पहले उसको अपनी नोज पर बिठाया, उसके बाद अपनी टंग पर, और फिर उसके Little Round Bun को खा गया। तो बेटा ये जो थी आपका चैप्टर फिफ्थ था, कंप्लीट होता है, आपको समझ भी आया होगा अच्छे से। बेटा अगर नहीं समझ आया तो आप इसको दोबारा से रीड करेंगे ताकि आपको लेसन अच्छे से समझ आए। और क्योंकि लेसन जब तक आपको अच्छे से समझ नहीं आएगा आप exercise, question answer, true false वगैरह नहीं कर पाओगे। तो बेटा लेसन आपको समझ आया होगा, नहीं आया है तो आप इसको फिर से रीड करेंगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही काफ़ी है। Thank you and have a nice day.